कि शुरू करें कि सभी पत्रकार बंदूओं को नमश्कार पीसी विलम करने का कारण यह है कि भारती जनता पार्टी के लोगों का उनके सरकार का भ्रस्टाचार खोजने में तमाम नए तत्थ बार-बार आ जाते हैं सामने तो इसलिए तुना विलम से आया आपके सामने साथियों और दोस्तों कितने सुनियोजित तरीके से पिछले कुछ वर्सों में परदे के पीछे देश की जनता से छिपा कर हजारों लाखों करोड का भ्रस्टाचार देश की मोदी सरकार ने किया है भारती जनता पार्टी की सरकार ने किया है इसका खुलासा आपके सामने करना चाहता हूँ और ये भरस्टाचार एलेक्टोरल बांड के नाम पर हुआ है एलेक्टोरल बांड के नाम पर ये घोटाला ये भरस्टाचार हुआ नियमों का बदलाओ किया गया हजारों करोन की टैक्स की छूट दी गई लाखों करोन को कमप चल रहा था मैं तो धन्यवाद देना चाहता हूं माननी सर्वोच नयाले का जिन्हों ने मुह से छाती से दिमाग से जहां जहां इनका डाटा छुपा हुआ था वो सारा का सारा डाटा खीच के देश की जनता के सामने निकालते रख दिया मैं धन्यवाद देना चाहता हूं माननी सर्वोच नयाले का और आज जो मैं खुलासा करने जा रहा हूं इसकी तो पूरी सीरी जब चलेगी कि कितनी बड़ी घोटाले वाज पार्टी है भारती जनता पार्टी और कितने बड़े महा भ्रस्ट सरकार हिंदुस्तान की समय चल रही है मोदी सरकार मैं एक एक करके खुलासा कर रहा हूं है तैंतिस कंपनिया ऐसी है कि जिनको साथ साल में एक लाख करोण रुपय का घाटा हुआ है मैं अ कि तैंतिस थर्टी थ्री कि कि इनको पिछले साथ वर्सओं में एक एक लाख करोन रुपए का घाटा हुआ एक लाख करोन रुपए का और इन कंपनियों ने कि बीजेपी को 450 करोन रुपए का चंदा दिया है दूसरी कटेगरी है सत्रा कंपनिय एसी है इसमें इन 33 कंपनियों में जिनों ने यह तो 0 टैक्स दिया है या उनको टैक्स में रिवेट मिला है माइनस टैक्स ही शे कंप नी ऐसी है कि छे कंपनी ऐसी हैं जिनोंने भारती जनता पार्टी को 600 क्रोन रुपए चंदा दिया है कि इसमें एक कंपनी ऐसी है जिसने अपने प्राफिट से तीन गुना ज़या चंदा दिया है कि यानि कंपनी का मुणा है उसके मुनांफ़ से टीन गुना ज़या चंदा दिया कि कि इतने बड़े हिर्द्य की कमपनी है देखिए। उसका विचारे का मुं Charl kita नहीं हुआ लेकिन मुनाफ़ नहीं होने के बावजूद उसने तिनगना ज्यादा चंदा दिया है! दूसरी कंपनी ऐसी है जिसंने अपने मुँनाफे का 93 गना ज्यादा चंदा दिया है! एक कंपनी तो मैंने बताया जिसने अपने मुनाफय का 3 गुना जादा चंदा दिया है दूसरी कंप आपने मिने मुनाफय का 93 गुना जादा चंदा दिया है और तीन कंपनी ऐसी हैं जिनों ने कि 28 करोन रुपे का चंदा दिया है और जीरो टैक्स पे किया है जीरो टैक्स कि अब मैं आपको सिल्सिले वार करके बताता हूँ एक कंपनी है भारती एयर तेल कि इसने 200 करोन रुपे का चंदा भारती जन्ता पार्टी को दिया है और 77,000 करोन रुपे का घाटा इसको हुआ है याद रखियेगा 2017 से 2023 तक 77,000 करोन रुपे का घाटा हुआ है और घाटे के बावजूद बहादुर ने 200 करोन रुपे का चंदा बीजेपी को दिया है और इसको टैक्स में छूट मिली है 8,200 करोन रुपे की इसका घाटा है 77,000 करोन रुपे का चंदा दिया है 200 करोन रुपे बीजेपी को और इसको टैक्स में छूट मिली है 8,200 करोन रुपे की जिसमें से कुछ छूट इसको सुप्रिम कोर्ट के आदेश में मिली है और बाकी छूट कैसे मिली है वो एक रहस्यकावी से है दूसरी कंपनी है DLF इसने 25 करोन रुपे का चंदा भारती जन्ता पार्टी को दिया है और इसको टोटल घाटा जो हुआ है 130 करोन रुपे का हुआ है 7 वरसों में साथ साल में 130 करोन का घाटक उठाने वाली कंपनी 25 करोन रुपे का चंदा भारती जन्ता पार्टी को देती है और इसको टैक्स में जो छूट मिली है वो कितने की मिलिया 20 करोन की टैक्स की छूट मिली है 130 करोन के घाटे वाली कंपनी 20 करोन के टैक्स की चूट और 25 करोन बीजेपी को चंदा एक कंपनी है स्टील सेटेक इंजीनिरिंग इंडिया प्राइवेट लिम्टेड इसने 12 करोन रुपे का चंदा दिया है इसका कुल घाटा 150 करोन रुपे का है साथ साल में और इसको टैक्स में छूट मिली है एक करोन साथ लाख रुपे की और कोई कटेजीस नहीं इसमें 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 कंपनी आव गही थे इसमें एक कंपनी है इसमें से टोटल बॉंड यह ना कंपनी है भारिवाल इंफ्रस्ट्रक्ट्रक्ष्य लिम्टेड कि एक सो पंद्रा करोण का बॉंड इन्होंने खरीदा है कि बीजेपी को 24 करोण रुपए दिये 24 करोण 96 लाख रुपए दिये घाटा 299 करोण का हुआ है और इन्होंने जीरो टैक्स पे किया है जीरो टैक्स सुनते जाइए कितना बड़ा घोटाला हुआ है एक कंपनी है भारिवाल इंफ्रस्ट्रक्चर लिम्टेड एक सो पंद्रा करोण का इन्होंने टोटल एलेक्टोरल बॉंड खरीदा भारती जनता पार्टी को लगबग 25 करोण रुपए चंदा दिया इस कंपनी का घाटा है 299 करोण रुपए और इन्होंने मात्र एक रुपए नहीं जीरो एक रुपए भी टैक्स नहीं दिया जीरो टैक्स दिया है कि साथ सालों में कि आरल डेबलपर्स इन्होंने 20 करोण रुपए का इलेक्टोरल बॉंड खरीदा 10 करोण रुपए भारती जन्ता पार्टी को भेट चड़ाई और इनको टैक्स में रिवेट मिला है 4.7 करोण रुपए का और इस कंपनी को घाटा हुआ है 1550 करोण रुपए का कितने दरिया दिली वाले लोग है देखिया पी आरेल डेवलपर्स पी आरेल डेवलपर्स बीस करोण का इलेक्टोरल बॉंड इसने खरीदा 10 करोण रुपए भारती जन्ता पार्टी को यानि टोटल इलेक्टोरल बॉंड में से 50% अकेले बीजेपी को भेट चड़ाई 1550 करोण रुपए का इसको घाटा हुआ है और इसको टैक्स में छूट मिली है जीरो से भी नीचे माइनस टैक्स है इसका टैक्स रिवेट 4.7 करोण रुपए इग्विया फॉर्मा यूजिया फॉर्मा ये यूजिया फॉर्मा लिंटेड ये सरद रेट्डी की कम्पनी है इसने 15 करोण रुपए का इलेक्टोरल बॉन्ड खरीदा है और सारा का सारा 15 करोण रुपए का इलेक्टोरल बॉन्ड भारती जंता पार्टी के भेट चला दिया है और इसको घाटा हुआ है साथ वर्सों में 28 करों का, 28 करों का घाटा हुआ, 15 करों का बॉंड खरीदा, सब कुछ बीजेती को चड़ा दिया और इसको टैक्स में छूट मिली है, 7 करों 20 लाक रुपे की माइत्रा एनर्जी इंडिया प्राइवेट लिंटेड, 19 करों का इलेक्टोरल बॉंड खरीदा इसने 19 करों का इलेक्टोरल बॉंड खरीदा, 9 करों 99 लाक यानि की 10 करों रुपे अकेले बीजेपी को दे दिया, इसको 7 साल में घाटा हुआ है, 86 करों रुपे का और इसको टैक्स में छूट मिली है, 126 करों रुपे पिरामल कैपिटल हाउसिंग फाइनस लिम्टेड इनोंने 10 करों रुपे का इलेक्टोरल बॉंड खरीदा, 10 करोन रुपए BJP को चंदा दिया 1637 करोन रुपए 16,376 करोन रुपए का इनको लॉस हुआ है 16,376 करोन रुपए का जिसको लॉस हुआ है उसने 10 करोन रुपए का चंदा भारती जंता पार्टी को दिया है और 10 करोन का ही बॉंड इनोंने खरीदा था और इन महोदे को 5178 करोड 50 लाक रुपए की टैक्स की छूप मिली है रिवेट मिला है ओरियंटल साउथ देली होटल्स प्राइवेट लिम्टेड इन्होंने 5 करोड रुपए का एलेक्टोरल बॉन्ड खरीदा है 5 करोड रुपए का पूरा भेंट इन्होंने बीजेपी को चड़ाया है 49 करोड रुपए इस कंपनी को 7 साल में घाटा हुआ था और इस कंपनी ने जीरो टैक्स पे किया है जीरो विलेज दे नंदी प्राइवेट लिम्टेड इन्होंने 5 करोड रुपए का एलेक्टोरल बॉन्ड खरीदा है पूरा का पूरा 5 करोड रुपए बीजेपी को दिया है और इन्होंने जीरो टैक्स दिया है इनको भी विचारे को 49 करोड रुपए का धाटा हुआ था कितनी दरिया दिलिया आद देखते जाए 49 करोड का धाटा हुआ है 5 करोड रुपए चंदा दिया है और जीरो टेक्स दिया है अब बाखी काम तो एडी और सी बियाई करेंगे आज ही पहुचेगी सब क्या मेरे ख्याल से सब क्या भी छापे पढ़ने सुरू हो जाएंगे देखेंगे लिस्ट जैसे जारी हो रही है टकितो लीज ऑपरेटर्स प्राइवेट लिम्टेड इन्होंने चार करों रुपए का बॉंड खरीदा है चार के चारो करों रुपए भारती जन्ता पर्टी को दिये है एक सो सरसच करों रुपए का घाटा इस कंपनी को हुआ है और माइनस बीस लाग यानि की बीस लाग की चूड मुलियों दो है अरविंद बीवति ब्रांच रीटेल प्राइवेट लिम्टेड जा तीन करों रुपए का इन्होंने बॉंड क्रीदा है तो आधीन करों रुपए इन्होंने बीजेपी को चल्ड़ा दिया है 11 करों रुपए का इनको विचारे को भाता हुआ है और सब्सक्राइब कर दो करोन का बॉंड इन्होंने खरीदा दो करोन रुपए बीजेपी को दिया सत्तर लाख रुपए पुल घाटा इनको हुआ है और दस लाख रुपए इन्होंने टैक्स दिया गैनन डंकरली एंड कंपनी लिम्टेट इन्होंने डेड़ करोन रुपए का बॉंड खरीदा डेड़ करोन रुपए टोटल बीजेपी को दे दिये एक सो इकीस करोन रुपए इस कंपनी को घाटा हुआ है और 42 करोन रुपए का टैक्स रिवेट इनको मिला है इनक्स लिम्टेड इन्होंने एक करोन लिया एक करोन दिया 283 करोन रुपए घाटा हुआ इनको और 17 करोन रुपए की टैक्स की छूट मिली जे एनेस इंस्टुमेंट्स लिम्टेड एक करोन का बॉण्ड लिया एक करोन वीजेपी को दिया 35 करोन इनको घाटा हुआ है जीरो टैक्स दिया है अरिहन इंटरप्राइज लिम्टेड चालिस लाक रुपए का इन्होंने बॉण्ड खरीदा चालिस के चालिस लाक रुपए वीजेपी को दे दिये और जीरो टैक्स इन्होंने पे किया है और तीस लाक रुपए ता इन्होंने घाता दिया अब आता हूँ अगली कटेग्री में छे कंपनिया ऐसी हैं जिनों ने अपने कुल मुनाफच और बुज़ेपी को दिया यह जजादा डर्या दिलि वाली कंपनिया सो कि वह भी दर्या दिली उनकी सबसे आदर तो विचारे घाटे में भी दे रहे थे बीजेपी को चंदा और इनकी भी दर्या दिली कं नहीं इनको जितना मुनाफ़ा हुआ उससे ज्यादा चंदा दिया है यह चंपन छे कंपनिया कौन है क्विक क्विक सप्लाइचें प्राइवेट लिंटेट चार सो दस करोन रुपए चार सो दस करोन रुपए ध्यान से सुनिये फिगर ये चार सो दस करोन रुपए इन्होंने एलेक्टोरल बॉण्ड खरीदा आया इक यांड़ दस में कीन तस्याद नहीं ये क्या है अच्छ ये दिया है ये प्रॉफिट है ना ये प्रॉफिट है और ये टैक्स दिया है ये है क्विक सप्लाई चेंड प्राइवेट लिम्टेट चार सो दस करोन रुपए का इलेक्टोरल बॉण्ड इन्होंने खरीदा और चार सो दस करोन रुपए के इलेक्टोरल बॉण्ड में इन्होंने तीन सो पच्छत्र करोन रुपए बीजेपी को दिया है तीन सो पच्छत्र करोन रुपए अकेले दिया है बीजेपी को और इस कंपनी को 144 करोन रुपए का फाइदा हुआ है यानि कि 144 करोन का फाइदा हुआ है 375 करोन रुपए इन्होंने बीजेपी को फाइदे से ज़्यादा चंदा दिया है एक कंपनी है मदनलाल लिम्टेड 185, 185 करोन 50 लाख का इन्होंने एलेक्टोरल बॉण्ड खरीदा 175 करोन रुपए बीजेपी को चंदा दिया 185 करोन का बॉण्ड खरीदा 175 करोन 48 लाख रुपए बीजेपी को चंदा दिया है दो करोन रुपए विचारे को फायदा हुआ था कोई देखिए दरिया दिलीन की दो करोन का फायदा हुआ है और इन्होंने बीजेपी को 175 करोन रुपए का चंदा दिया है और इनको टैक्स रिवेट टैक्स की चूट मिली है 3 करोन 11 लाख रुपए नेक्स जी डिवाइस प्राइबेट लिम्टेट नेक्स जी डिवाइस प्राइबेट लिम्टेट 35 करोन का बॉण्ड इन्होंने खरीदा 35 के 35 करोन रुपए बीजेपी को चंदा दिया और इसके जो प्रॉफिट है वो 28 करोन पचासी लाख रुपए है ये भी प्रॉफिट से ज़्यादा चंदा दिये और 14 करोन रुपए का इन्होंने टैक्स भी दिया है और उपर वाली कोई कमपनी ने भी 62 करोन रुपए का टैक्स दिया है इन दोनों मामले में टैक्स की गड़बरी नहीं ये भी मेंसन करना चाहता हूं तथयों को छुपाने का कोई काम नहीं आगब ABNL Investment Private Limited 10 करोर रुपए का बॉंड लिया, 10 करोर रुपए बीजेपी को चंदा दिया, 9 करोर रुपए लगबाग इस कंपनी को मुनाफ़ा हुआ और 4 करोर 69 लाग का इनोंने टैक्स दिया प्रगती इंटर्प्राइज लिम्टेड, 3 करोर का इनोंने बॉंड खरीदा, 3 करोर रुपए बीजेपी को दिया, 2 लाख रुपए विचाने का मुनाफ़ा है, 2 लाख का मुनाफ़ा है, 3 करोर रुपए इनोंने चंदा दिया है और जीरो टैक्स पे किया है स्री क्रिष्णा इंफ्रास्ट्रक्चर लिम्टेल, 2 करोर का बॉंड खरीदा, 2 करोर बीजेपी को चंदा दिया, 16 लाख रुपए का इनको राइदा हुआ है और 4 लाख रुपए इनोंने टैक्स दिया है ये कैटेग्री अब एक कैटेग्री है जिनको रिबेट मिला है, छूट मिली है, उनके चंदे भी बड़े मज़ेदार है M.K.G. Enterprises Limited, 192 करोर रुपए का इनोंने इलेक्टोरल बॉंड खरीदा है 26 करोर 94 लाख रुपए इनोंने बीजेपी को चंदा दिया है 7 करोर 33 लाख रुपए का इनको फायदा हुआ है और 10 करोर 62 लाख रुपए इनको टैक्स में छूट मिली है, रिबेट मिली है पतेल हाइवे, प्राइवेट लिम्टेट, एक करोर का इनोंने बॉंड खरीदा एक करोर रुपए बीजेपी को दे दिया, 24 करोर रुपए का इनको प्रॉफिट हुआ है और टैक्स में छूट इनको मिली है, इसी इंडिया लिम्टेट, 40 लाख का बांड खरीदा, 40 लाख बीजेपी को दिया, 11 करोर 85 लाख रुपए इनका प्रॉफिट है और 2 करोर 24 लाख की इनको टैक्स में छूट मिली है, अब कहां है AD, कहां है CBI, कितने मुकद्मे दर्ज हुए, ये फर्जी कमपनिया कागच पे बनाते, सैक्ड़ो करोर रुपए की मनी ट्रेल साफ साथ दिख रही है, हजारो करोर की, एक एक कमपनी, 375 करोर, 100 करोर, पता नहीं कितने कितने करोर, BJP को चंदा दे रही है, कमपनिया घाते में है, उसके बावजूद चंदा दे रही है, अब इसमें तो सबसे महत्पूर बात है, न खाऊंगा, न खाने दूंगा, न खाऊंगा, न खाने दूंगा, मोधिन जी ने कहा नियम बनाऊंगा और खाऊंगा नियम बनाऊंगा और खाऊंगा पूरे देश से जितना जम कर हो सकेगा अपनी पार्टी के लिए भरस्टाचारी चंदा इकठा करूँगा अब उसके अंतिम बात पर आता हूँ कि दोजार सत्रा के पहले सभी मीडिया के मित्रों को यह जानना जरूरी है सारी मीडिया को यह जानना जरूरी है कि यह कितना बड़ा घोटाला है और कैसे है क्यों कियों कहरा हूं इस बाद को दोजार सत्रा के पहले इस देश के अंदर एक कानून था चुनावायोक का कि अगर पिछले तीन वरसों में किसी कंपनी को मुणाफा हुआ है तीन वर्सों में लगातार किसी कंपनी को मुनाफ़ा हुआ है तो अपने तीन वर्सों के मुनाफ़े का मात्र साढ़े साथ प्रतिसत वो चंदा दे सकते हैं ध्यान से सुनिये गए इसको फिर से रिपीट कर देता हूँ चुनाव आयुक का नियम था 2017 तक नियम था अगर कोई कंपनी किसी पार्टी को चंदा देना चाहती है तो उसके उपर एक नियम लागू होगा कि पिछले तीन वर्सों में जितना मुनाफ़ा आपको हुआ है अपने मुनाफ़े का मात्र साढ़े साथ प्रतिसत आप किसी पार्टी को चंदा दे सकते हैं मतलब साफ हो गया घाटे की कंपनी चंदा नहीं दे सकती मतलब साफ हो गया जितना मुनाफ़ा है उससे कई गुना जादा चंदा नहीं दे सकती मतलब साफ हो गया सेल कमपनिया, फर्जी कमपनिया, काजी कमपनिया बनाके किसी पार्टी को चंदा नहीं दे सकती मतलब साफ हो गया कि भरस्टाचार की कोई गुनजाइस उस नियम में फिल हाल अगर आप सीधे तोर पे चेक के माध्यम से चंदा दे रहे हैं भरस्टाचार करेंगे उन्होंने दोहजास सट्राव के नियम बदन दिया वुले नियम भरस्टाचार के लिए नियम बदलो भाचपा की सर्कार है भाचपा का हाथ ध्रस्टाचार के साथ असला की ऐलेक्टोरल बॉल्ड का बड़ाकान देखे आप इनोने 2017 में ये जो नियम था, ये जो प्रोवीजन था इसको बदल दिया और उस समय एलेक्शन कमिशन ने इसका विरोज किया इलेक्शन कमिशन अफ इंडिया हैड औजेक्टेज तो रिमूबल अफ इस प्रोवीजन और उसका विरोज कुड़ेंगे ये नियम बगलेंगे तो ये रास्ता खुलेगा उन फरजी कमपनियों के लिए जो कागजी होती हैं जो सिर्फ पार्टियों को चंदा देने के लिए भ्रस्टा चार करने के लिए बनाई जाती है अब मैंने पूरा आकड़ा एक एक करके रख दिया आपके सामने मैं चाहता हूं हिंदुस्तान की जनता को बताइए कि कैसे हाजारों करोन लाखों करोन रुपए की टैक्स की छूट देकर एक्स चेकर को नुकसान पहुंचाए गया है कैसे बड़ा घौटाला नियमों में बदलाओ करके किया गया है कि 2017 के पहले यह नहीं हो सकता था यह electoral bond का खेल करने के लिए electoral bond का कांड करने के लिए बीजेपी ने नियमों में बदला हुगिया आज जरा सीवी नहीतिकता है भारती जनता पार्टी के अंदर देश की महा भरस्ट पार्टी में बार बार कहता हूं हिंदुस्तान के आजादी के बात से लेके आस तक इस धर्थी पर सबसे भरस्ट पार्टी अगर कोई है तो उस पार्टी का नाम है भारती जनता पार्टी बंगारी जनता पार्टी और उस पार्टी के लोगों ने इतना बड़ा खेल इतना बड़ा कांद किया है इडी तुरंत जाए उनके पास सीबी आई तुरंत जाए उनके पास इन कंपणियों से पूस्ताच हो और बी जेपी के नेताओं से पूस्ताच हो गिरफतारियां हो और कारवाई होनी चाहिए कारवाई नहीं हुई तो हम लोग आगे का रास्ता अपनाएंगे मैं चाहता हूँ हमारे भारत के आदलनी प्र कि देज करो भाई प्रदान मंत्री जी धीरे नहीं बोलते जो बात बोलते हैं तेजी से बोलते हैं ऐसे काम ने चलेगे कि शुरू से करिये सुनने ही पाएंगे मीडिया वाले काम गवत कीजिए मोदी जी बहुत मजबूती से बोलते हैं चीजों को कि चलिए यहां रोको यहां रोको बंद करो यहां पर अगर आप नहीं सुन पाया है तो मैं सुना देता हूं मोदी जी कह रहे हैं मोदी ने तीन लाख कंपणियों को ताले लगा दिये और आप हैरान हो जाएंगे कि देश में कहीं कोई अंदोलन नहीं हो रहा है चलो वागे सुना दो है जिसके तो हजार एक सो पैंके टों थे एक कंपणी इसकी सो पैंके टाओं अब अब तो है अब तो है अब बंकर आप मोदी जी ने तीन लाख कंपनिया पकड़ी थी फर्जी यह मैं तो नहीं कह रहा हूं भारत के आधनी प्रधाज मंत्री संवान्नी अप्रण्य पूर्दानमंत्री विश्यगृूः आधरणी नरेंध्र मोदी जी ने अब्सक्राज मैं प्रदानमंत्री पूम्तरी यह कंपनीयां कौन से यह कंपनिया कौन सी हैं जिसमें से बहुत सारी कंपनिया ऐसी है जिसके हम लोग जानते ही नहीं आपको चंदा दे दिया आप बताइए प्रधान मंत्री जी कि यह आपके बयान है है थीन लाख क्मपनियों को आपके बंद क्या इन फर्जी सेल कंपनियों को आपके बंद पर्जी से से आपको चांदा कैसी मिला प्रताम crying ली जिए हैं पताईए को अगे बीडियो और दिखा जेये अब आपने देखा होगा तमिल लाडू में इसाड़े चार करोन या पांच करोन अभी में दिखा देता हूं आपको गड़ी पकड़ी गड़ी तमिल लाडू की पुलिस में पकड़ाया तो उससे पूछा गया यह पैसा कहां से आया यह गड़ी यह कहां से मिली तुम्हें बोला साब हम तो बीजेपी केंडिडेट को देने जा रहे थे दिल्ली से गड़ी मिली है दिल्ली से यह गड़ी हमें दिल्ली से मिली हम तो जा रहे थे लगा दो सारी एडी सीवियाई अब भाजपा को एक्सपोज करो एडी सीबियाई वालों दिल्ली से गड़ी तमिल लादू कैसे पहुंच रही है उन गड़ियों का बनाओ क्योंकि अभी तो तमिल लादू पुलिस में पकड़ा है अब इडी इसमें लगाओ सीबियाई लगाओ और वही गड़ियों का जैसे इडी बनाते हो वैसे इडी बनाके दिखाओ या मैंने देखा को गुड़गाओं में साथ 2,5 करोन बनाया था तो बढ़िया से गड़ी बनाके इडी लिख दिया था जो बीजेपी का साले 4 करोन पकड़ा गया है इडी जाओ उसमें और गड़्यों को अपने हवाले लेखे और डी लिख के दिखा दो खाली बस बीजेपी अको बीजेपी ये लिख गगा दिखा दो बीजेपो जो मर्धी आया आपको भोट पहले से दो, बाइब निषी लोग भाई इसके जवाब में इसके जवाब में यह निए? एक दम ने तो पहले से कर रहे हैं लोग भाई उसके जवाब में कहा है मैंने उत्व बता दिया 2017 में नियम बदला भाई ये फर्जी कंपनियों से चंदा लेने का नियम तो 2017 में मोदी जी ने बदला ना उसके जवाब में क्या ये घोटाला तो कब से कर रहे थे सराब मीती तो 21-22 में बनी है ये घोटाला तो कब से कर रहे थे और दूसरी बात ये है कि सराब घोटाला तो चिला चिला के कह रहा है कि भाजपाईयों ने किया है अब कोई सुनना ना चाहिए तो मैं क्या कर सकता हू सराग भोटाला चारो तरफ से चिला चिला के कहई रहा है सरद रेड़ी ने साथ करों दिये सरद रेड़ी ने साथ करों दिये अब अगर उसकी जांची नहीं हो रही है अगर उस पर EDCBI कारवाई नहीं कर रही है अगर हमारे माननी एल जी साथ बिने सक्सेना जी चिठी नहीं लिख रहे हैं तो इसमें मेरी गलती तो है लिए देश को तो बताना पड़ेगा कि शराग भोटाला भाजपाईयों ने किया है मैंने देखा कुछ फोटो टो लगा रहे हैं भाजपाई एक फोटो लगाओ मोदी जी कि सराब के बोतल पर अमिश्या की और सबकी लगाते हूं उनको भी सजाओ कर देना नहीं तो हम लोग कर देंगे यह सब खेल हम लोग के साथ मत करो सबकी जाच कीजिए हाँ मैं कर रहा हूं अगर उनके भी किसी लोगों से ऐसे लिए अब उसकी विजाच करेंगे लेकिन यह तो चिला चिला के बोल राग होता लाई बताइए आप जो कंपनी अपने मुनाफित प्राफित दिखा रही है जीरो टैक्स दे रही है वह सैक्रों करोन का चंदा दे रही है यह मनी ट्रेल नहीं है यह सीदा सीदा भरस्टाचार नहीं है चलाइए इसको गंडियां दिखाएए प्राफित दूख पर इसको बातर अधर मुझे ज़िए पीज़ने करे ने रहा है उन्हें कुछ ने रही है और भी मताया गया है उन्हें कुछ ने बताया गया उनके साथ काम करना मुश्किल है इसको आदे बादे बादे वाज आदें ऑज बख्धाईयों का 405 चल तुरा रही है 400 कुर्सी में इतने रहे हैं ऐसे देखे मैं सिर्फ यह कह रहा हूं कि EDCBI कारवाई क्यों नहीं करेगी बागी चीजों में सक्रिय रहने वाली EDCBI बाढ़ा पार्वाई क्यों नहीं करेगी यह बड़ा अजीव सवाल मुझे लगता थिजब आम आदमी पार्टी का मामला हो तो EDCBI गामा पहलवान है जब जारखंड मुक्ति मोर्चा का मामला हो तो EDCBI दारा सिंग पहलवान है जब कांग्ठेस का मामला हो तो ED, CBI बड़े-बड़े बॉक्सरों की तरह एक बॉक्सर तो खेर चले गए वहां से तो बिर्जंडर सिंग बॉक्सर की तरह कारवाई करने लगती है तुरंत Congress Party का खाता सीज़ करना हो तो करती है कि नहीं करती है लेकिन जब हम बीजेपी के खिलाब कोई ब्रस्टाचार उठाते हैं तो भाजपा इतना भोला बालक बन जाते हैं कोट जाईए इसके लिए यह बड़ी अजीब बात है और मैं हैरान होता हूं कि कई मीडिया को एंकर भी कहते हैं कि अगर आपको लगता है कि इसमें कुछ गर्वड़ी है तो कोट जाईए क्यों भाई कोट जाए यह घास चीलने के लिए यह प्तारवाई करने के लिए एडी सीविया हमारे मामले में सिर्फ घास चीलेगी कि वहां पर घास चीलवा कंपनी बन जाएगी हो इस तो बहुत ही हैरान करने वाली बात है इडी सीविया इंकम टेक्स डिपार्टमेंट इस देश की जनता के पैसे से तंखा मिलती है इन सब्कुर्णणेंटर करने के लिए उतनी ही सक्तृयता आप խारती जनता-पार्टी के खिर्प कारवाई करने के मामले में दिखानीन चाहिए और यह बार-बार कहना कि कोड़ जाओ पोड़ जाओ जाओ यह दिखाता है टिफिंज एपी के मामले में बीजपी के रस्टा च और इसको देखें उसको देखें उसको कानून का काम है वो कानून करेगा लेकिन जो खुले आम आप लोगों के सामने दिख रहा है आज तो कारवाई पर उसकी बात हो रही है और कोर्ट ने तो अपना काम कर दिया भाई आप कोर्ट से कितना काम चाहते हैं कोट से आप कितना काम चाहते हैं दिल्ली में रासन ना मिले हम कोट जाएं पानी ना मिले हम कोट जाएं बीजली ना मिले हम कोट जाएं मोहला क्लीनिक का काम ना हो हम कोट जाएं कोट के पास हजारों काम है कोट ने भरस्टाचार का खुलासा एलेक्टोरल बॉंड देश की जन्ता के सामने उपन करके कर दिया अब आप कि सीबियाई हो इडी हो इंकम टैक्स डिपार्टमेंट हो तो अब आपकी जिम्मेदार यह कारवाई करने की हर जगा कोट ही क्यों कारवाई करें क्या यह यह आप अपने धर में पांचमी के बच्चे को दे दीजेगा कि बेटा एक कंपनी है जो जीरो मुनाफा है उसका और को बीजेपी को सव गुना ज्यादा चंदा दे रहे हैं यह भरस्टा चाहर है कि नहीं पांचमी को बच्चे से पूछ के बता दीजिए अगर वो मना कर देगा तो पांचमी को बच्चा समझ सकता है और EDCBI को यह नहीं समझ में आ रहा है एलेक्टोरल बांट खोलने के झाल है झाल है झाल है